नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल khabarhaat। दोस्तों, rahul gandhi एक ऐसा नेता है जो इस आज़ाद भारत में शायद इकलौता अब तक का ऐसा नेता हुआ है और आगे भी शायद इकलौता ही रहेगा जिसने पिछले 15 सालों में या 12 सालों में इतना कुछ झेला है कि शायद कोई इनकी जगह दूसरा होता तो राजनीति से संन्यास ले चुका होता। बड़े ही सुनियोजित तरीके से किस तरह से उनकी छवि को खराब किया गया, उसके बाद किस तरह से सुनियोजित तरीके से उनकी राजनीति को खत्म करने की कोशिश की गई, ये बात rahul gandhi खुद भी कई बार बता चुके हैं। किस तरह से ना सिर्फ उन पे निजी हमले हुए बल्कि उनके परिवार पर भी हमले हुए, बल्कि उनकी राजनीति में दिलचस्पी को लेकर भी लगातार हमले हुए हैं। और आज भी उनकी मेन अपोनेंट पार्टी जो सत्ता में बैठी है बीजेपी, सुबह से शाम तक पूरा प्रोपेगेंडा टीम, जो राहुल बीजेपी की इतनी बड़ी प्रोपेगेंडा टीम है, सुबह से शाम तक अगर कोई उनके निशाने पर होता है तो वो है rahul gandhi। वो कोई दिन नहीं गुजरता जब बीजेपी की तरफ से rahul gandhi में, rahul gandhi पर पूरे दिन में कम से कम बीजेपी के नेताओं से 25 से 30 बयान ना आते हों। वही rahul gandhi लेकिन अभी भी जमे हुए हैं उसी तरह से बीजेपी का, बल्कि पहले से ज़्यादा डट के मुकाबला कर रहे हैं, तकड़े तरीके से मुकाबला कर रहे हैं। जिन rahul gandhi को इस देश की राजनीति से ही बाहर किए जाने की कोशिश की जा रही थी, आज वही rahul gandhi प्रधानमंत्री मोदी के सबसे बड़े ओपोनेंट बन के उभरे हैं। ऐसा क्यों हुआ है? अब rahul gandhi, आपको मालूम है कि आजकल 5 राज्यों के चुनाव प्रचार में है और इन दिनों पिछले 2 दिन से मिजोरम में है। मिजोरम छोटा सा राज्य है, 40 विधानसभा सीटों का वहां चुनाव होना है, लेकिन rahul gandhi 3 दिन वहां पर पूरा कैंपेन करेंगे, रोड शो कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जनसभाएं कर रहे हैं और साथ लगते मणिपुर का एक्सपीरियंस वहां लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं और लोगों को आगाह भी कर रहे हैं। आज भी rahul gandhi ने मणिपुर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को एड्रेस किया, लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को जो rahul gandhi की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस से अलग थी। आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का विश्लेषण मैं क्यों करने आया हूं, क्योंकि राहुल, मुझे लगा कि rahul gandhi ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ ऐसी बातें कही जो बातें अक्सर rahul gandhi अवॉइड करते थे या rahul gandhi ने जिन पर तवज्जो नहीं दी, आज वो बातें उन्होंने कही। तो मुख्यतः उन, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की 3 जो मुख्य बातें हैं उसका विश्लेषण मैं आपके साथ करना चाहूँगा।
सबसे पहला, आपको मालूम है जब मैं राहुल गांधी पे प्रहार की बात करता हूँ, बीजेपी के कैंपेन की बात करता हूँ राहुल गांधी के अगेंस्ट, तो राहुल गांधी को लेकर जो सबसे बड़ा मजाक उड़ता था वो दो चीज़ों में बीजेपी उस पर प्रहार करती थी। एक थी उनकी पप्पू इमेज, वो राहुल गांधी ने एक यात्रा से इतनी तहस नहस कर दी कि जो आज राहुल गांधी को पप्पू बोलते हैं वो खुद पप्पू साबित हो जाते हैं। और दूसरा, उन पे जो बीजेपी के मंडल अध्यक्ष से लेकर प्रधानमंत्री तक जो तंज कसते हैं वो है परिवारवाद, वंशवाद, कि गांधी परिवारवाद के ये निशानी है और कांग्रेस इनकी वजह से परिवारवाद का शिकार है और यह कांग्रेस में परिवारवाद का ही चलन है। राहुल गांधी हमेशा इस परिवारवाद के आरोपों को लेकर, इसको लेकर चीज़ें अवॉइड करते थे, कभी इक्का दुक्का थोड़ा बहुत बात करते थे लेकिन ज़्यादातर अवॉइड करते थे। लेकिन आज जब मिजोरम में राहुल गांधी से ये सवाल पूछा गया तो राहुल गांधी ने जिस तल्ख अंदाज में जवाब दिया तो उससे साफ झलक रहा था कि राहुल गांधी दरअसल इस मुद्दे पे या इस परिवारवाद के आरोप पे कहना तो बहुत कुछ चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो रुक जाते हैं।
Which which party? Which what, what does what does Amit what is what does Amit Shah's son do? What is he doing exactly? What does Rajnath Singh's son do? No, but I'm asking you the question. You're talking about dynastic politics. Last I heard, last I heard, Amit Shah's son is running Indian cricket. So, uh, please be objective. Look at the look at the leaders in the BJP and ask yourself the question what their children are doing. And you'll find that many of their children, Anurag Thakur, many of their children are uh, dynasties.
ये तो राहुल गांधी ने सिर्फ इशारों इशारों में ही कह दिया परिवारवाद की बात, लेकिन मुझे लगता है कि राहुल गांधी शायद जल्द ही इस परिवारवाद को लेकर कुछ बड़ी बातें कहेंगे, कुछ और कहेंगे जो उनके दिल में है, क्योंकि इस बात से लग रहा था कि राहुल गांधी कहना तो कुछ और भी चाहते हैं लेकिन उन्होंने अपने आप को रोक लिया। लेकिन इसके अलावा आपको मालूम है कि राहुल गांधी या गांधी परिवार को लेके या कांग्रेस को लेके, आप क्रम वाइज रख लीजिए, सबसे पहले राहुल गांधी, फिर गांधी परिवार, फिर कांग्रेस। जब बीजेपी की तरफ से हमले होते हैं तो बीजेपी के जो नेता हैं, जो पुराने जो हैं वो बीजेपी के कार्यकर्ता रहे हैं, वो तो करते ही करते हैं हमला, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो गांधी परिवार और राहुल गांधी पे निजी हमले करते हैं। वो लोग जो कुछ समय पहले तक राहुल गांधी और उनके घर के आसपास घूमा करते थे या उनके करीबी भी हुआ करते थे। इसमें मैंने आपको कई बार कहा है कि दो नाम सबसे प्रमुख है, एक है ज्योतिरादित्य सिंधिया और एक है असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा सरमा।
ज्योतिरादित्य सिंधिया पे तभी तक राहुल गांधी ने या प्रियंका गांधी ने कोई सीधी टिप्पणी नहीं की, लेकिन आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की दूसरी खासियत ये थी कि राहुल गांधी ने हिमंता बिस्वा सरमा पर भी बिना नाम लिए बल्कि असम के मुख्यमंत्री के तौर पे उनका जिक्र किया, उनको लेते हुए उन पर तीखा प्रहार किया। राहुल गांधी ने बहुत बड़ी बात कहते हुए ये कहा कि दरअसल बीजेपी और आरएसएस पूरे नॉर्थ ईस्ट की संस्कृति को ख़त्म करना चाहती है और इसका सबसे बड़ा एजेंट है असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा, और उन्हीं के जरिए, हिमंता बिस्वा सरमा के जरिए संघ और बीजेपी पूरे नॉर्थ ईस्ट के कल्चर को ख़त्म करना चाहती है।
Look, if you look at the two political parties, right, uh, the M N, MNF and the ZPM, it's very clear that these are both entry points for the BJP. MNF is directly allied with them. And it's very clear that the ZPM is not fighting the BJP. It is in fact a platform for the RSS to enter, uh, Mizoram, you know. Um, and I think that is what essentially the Chief Minister of, uh, Assam is doing for the BJP. He is acting as a, in, is, he's acting to help them with the cultural annihilation of the Northeast, right? With the destruction of the cultures of the Northeast. And our, we believe that the cultures of the Northeast, the languages, religion of the Northeast is central to the idea of India. Yesterday I said in my student interaction that what has happened in Manipur, right, is an attack on the idea of Manipur, but also a direct attack on the idea of India in Manipur. And that is, the Manipur model is the RSS model.
हिमंता बिस्वा सरमा को लेकर राहुल गांधी ने पहली बार इतनी बड़ी बात कही है कि दरअसल इशारों इशारों में वो कहना चाहते थे कि जिस राज्य में वो बैठे हैं मिजोरम में, वहाँ भी आपको मालूम है कि तकरीबन तकरीबन अट्ठासी या नवासी प्रतिशत लोग ईसाई समुदाय के हैं और बीजेपी और संघ का एजेंडा हिंदुत्व वाला है। तो वो नॉर्थ ईस्ट के लोगों को आगाह कर रहे थे कि लोकल पार्टीज़ के लिए, खास करके उन्होंने कहा कि मिजोरम में जो मिजो नेशनल फ्रंट है, जो भी जिसकी सरकार है, और एक जेड एन जेड एम एफ जो दूसरी पार्टी है, जेड पी एम, ये दोनों ही पार्टियां, एक तो बाकायदा एम एन एफ तो बीजेपी की अलाइज है, दूसरी भी बीजेपी के साथ ही है, उनके ज़रिए, ऐसे रीजनल पार्टी के ज़रिए बीजेपी पूरे नॉर्थ ईस्ट में अपनी सोच फैलाने की कोशिश कर रही है और वहाँ हिंदुत्व के एजेंडे को लागू करना चाहती है। राहुल गांधी इशारों इशारों में लोगों को ये आगाह कर रहे थे। लेकिन इसके अलावा भी राहुल गांधी ने बहुत सारी चीज़ें, बातें बोली, लेकिन एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात बोली जो मुझे लगता है वो भी मैंने राहुल गांधी के मुंह से पहली बार सुनी हो। अगर आपने सुनी हो तो कमेंट में बताइएगा, मैंने नहीं सुनी।
तो मुझे लगा वो बहुत इंपॉर्टेंट बात है। rahul gandhi ने कहा कि जो अचानक कांग्रेस ऊपर आने लगी है ना, हिमाचल, कर्नाटक और उसके बाद अब इन पांच राज्यों में जो दिख रहा है कि उन्होंने दावा किया बाकायदा कि पांचों राज्यों में कांग्रेस सरकार बनाएगी। आपको याद है कुछ दिन पहले उन्होंने कहा था कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश तो हम जीत ही रहे हैं, तेलंगाना में भी हम जीतने की स्थिति में है और राजस्थान में भी जीत सकते हैं। लेकिन आज उन्होंने दावा किया कि पांचों राज्यों में कांग्रेस गारंटीड कह रहे हैं, उन्होंने कहा कि गारंटीड पांचों राज्यों में कांग्रेस सरकार बना रही है और आराम से बना रही है। साथ ही ये भी उन्होंने rahul gandhi ने कहा कि दरअसल कांग्रेस का जो ये नया रूप आया है ना, इसकी सबसे बड़ी वजह खुद बीजेपी है। rahul gandhi के मुताबिक बीजेपी ने सबसे बड़ी गलती ये की कि उन्होंने ये समझ लिया कि कांग्रेस मर चुकी है और ये समझना ही बीजेपी की सबसे बड़ी भूल थी और कांग्रेस के लिए सबसे बड़ी ताकत बनी।
These, these ideas, these ideas, you know, like the party is marginalized. Look, last I heard, the Congress party was marginali-, marginalized in Karnataka. We smashed the BJP in Karnataka. Then I heard that the Congress party is marginalized in Telangana. Now I'm hearing the BJP is going to be smashed in Telangana. Then I heard the Mr. Advani wrote that the laboratory of the BJP is Madhya Pradesh. We're going to decimate the BJP in Madhya Pradesh. BJP is a very strong party in Chhattisgarh. We have wiped them out of Chhattisgarh. We're going to defeat them again in the election. BJP is very strong party in Rajasthan. Well, we defeated them the last time. We're going to defeat them again this time. Right? And we're going to do the same to them in the Northeast. Please do not underestimate the idea of the Congress party. There's a big difference between the idea of the Congress party, which is deeply embedded in the hearts of the people of Mizoram and the hearts of the people of, um, the Northeast. And it's very easy for the BJP to portray using the media that they control, you know, uh, such statements that our party is marginalized. It's not marginalized. Don't worry. Just be a little bit patient and see what happens in Mizoram.
ये बात मैं भी बहुत सही मानता हूँ, rahul gandhi की इस बात से काफ़ी हद तक, काफ़ी क्या पूरी तरह से सहमत हूँ कि दरअसल बीजेपी ने दो बड़ी गलतियां करी। एक तो जो उन्होंने कांग्रेस मुक्त भारत का नारा देकर उन्हें लगा कि कांग्रेस सब जगह से चुनाव हार रही है, जहां कांग्रेस की सरकार थी भी वहां तोड़कर, सरकारें तोड़कर उनकी सरकार गिराई और अपनी सरकार बनाई। तो बीजेपी शायद इस गलतफहमी में आ गई कि कांग्रेस तो अब निस्तो नाबूद है, लोग कांग्रेस को पसंद नहीं करने वाले, कांग्रेस अब खत्म हो चुकी है। दूसरा, उनको लगा कि rahul gandhi को इतना बदनाम किया जा चुका है कि इस बार अब rahul gandhi शायद ही राजनीति के, जो भारत की राजनीति के मानचित्र पर है, दोबारा उभर पाएंगे। यही गलती वाकई में उन्होंने की और लेकिन rahul gandhi की एक यात्रा ने चीज़ों को बिल्कुल बदल दिया। जब rahul gandhi को लोगों का अस-, लोगों के सामने जब rahul gandhi का असली चेहरा आया तो साथ ही कांग्रेस में भी जोश आ गया। अब जब कांग्रेस में जोश आया तो कांग्रेस ने भी बीजेपी के हर मुद्दे का जवाब देना शुरू कर दिया। तो ऐसे में लोगों के दिलों में फिर से कांग्रेस आ गई। चाहे अभी विधानसभा चुनाव में है, हो सकता है लोकसभा चुनाव में कहानी कुछ और हो, क्योंकि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव में बहुत फ़र्क होगा। हालांकि अगर आप मुझसे पूछें तो मुझे ऐसा नहीं लगता। मुझे ऐसा लगता है कि जो अब की बार, अब जो विधानसभा चुनाव हो रहे हैं इस साल में जो 2023 में हुए हैं, कर्नाटक से, उससे थोड़ा पहले हिमाचल भी चले जाइए आप, ये कहानी 2024 की साफ बयां कर रहे हैं। इस बार उतना फ़र्क आपको नहीं देखने को मिलेगा जो 2019 में मिला था कि सरकार कांग्रेस की बनी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में, लेकिन लोकसभा चुनाव में उसका बिल्कुल उल्टा हुआ। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला है। इस बार मुझे लगता है कि अगर कांग्रेस उल्टा कर दे कहीं तो वो उसमें भी हैरान मत होइएगा, लेकिन इतना तो तय है कि बीजेपी की पिछली बार जितनी सीटें इन राज्यों में आई थी, इन 5-6 राज्यों में जहां चुनाव हुए, उसकी आधी भी बीजेपी को अगर इस बार आ जाए तो बीजेपी को गनीमत समझनी चाहिए। इसलिए मैं उस आर्गुमेंट से इत्तेफाक नहीं रखता जहां लोग कहते हैं कि मोदी के चेहरे पे लोकसभा का चुनाव बिल्कुल बदल जाता है। अरे ये चुनाव भी तो मोदी के चेहरे पे ही लड़ा जा रहा है ना। राजस्थान में गहलोत वर्सेस मोदी है, मध्य प्रदेश में कमलनाथ वर्सेस मोदी है, छत्तीसगढ़ में आपको मालूम ही है कि भूपेश बघेल वर्सेस मोदी है, क्योंकि वहाँ स्थानीय चेहरे तो कोई बीजेपी के है नहीं। तेलंगाना में बीजेपी, कांग्रेस और बीआरएस को तो छोड़िए, वहाँ तो बीजेपी वर्सेस एमआईएम है और मिजोरम में है ही नहीं कहीं जगह। तो जब इन तीन बड़े राज्यों में अगर हार जाती है बीजेपी और कांग्रेस जीत जाती है, तो जब इन तीन राज्यों में मोदी का चेहरा रिजेक्ट हो जाएगा और उससे पहले कर्नाटक में रिजेक्ट हो चुका है, उससे पहले हिमाचल में रिजेक्ट हो चुका है, तो इतनी रिजेक्शन के बावजूद भी अगर लोग ये कह रहे हैं कि लोकसभा चुनाव में मोदी के चेहरे पे ही वोट पड़ेंगे, तो मुझे लगता है वो बहुत बड़ी गलतफहमी में जी रहे हैं। या तो उन्हें ग्राउंड रियलिटी नहीं मालूम है, एसी रूम में बैठकर सारा अपना जो है कैलकुलेशन करते हैं, या फिर वो जानबूझकर इस गलतफहमी में रहना चाहते हैं कि नहीं 24 में तो 19 वाला ही हिसाब किताब होगा। जो ब्रांड मोदी को 2024 में बीजेपी का सबसे बड़ा तुरुप का पत्ता समझ रहे हैं या दूसरों को समझाने की कोशिश करें, उन्हें इस चीज़ का ध्यान क्यों नहीं आ रहा है कि जब संघ भी कह रहा है कि ब्रांड मोदी के चेहरे पे चुनाव नहीं लड़ा जा सकता, ना राम मंदिर के चेहरे पे चुनाव नहीं जीत सकती बीजेपी, उसके बावजूद वो किस आधार पर ये कहते हैं कि 2024 में चीज़ें अलग होंगी विधानसभा चुनाव से, मुझे समझ में नहीं आती। ये बीजेपी का जो आजकल डेस्परेशन है, प्रधानमंत्री मोदी का जो डेस्परेशन है, क्या वो चीज़ उन लोगों को समझ में नहीं आ रही? अब उदाहरण के तौर पे ये महुआ मोइत्रा है, आपको मालूम है कि टीएमसी की सांसद हैं और अडानी के मुद्दे पर सरकार को घेरती हैं। राहुल गांधी ये और संजय सिंह, तीन लोग घेरते थे। संजय सिंह को जेल में डाल दिया है, राहुल गांधी के साथ जो करना था वो आपको मालूम है। अब महुआ मोइत्रा की जो दो दिन से जिस तरह से इज्जत तार तार की जा रही है सोशल मीडिया पे, एक सांसद की, एक महिला सांसद की इज्जत के साथ कैसा कैसा खिलवाड़ किया जा रहा है, कैसी कैसी इनकी तस्वीरें शेयर की जा रही है, शायद हम आप लोग वो देख भी ना पाएँ, उस पर बात भी ना कर पाए। उसके बावजूद मजाल है कि प्रधानमंत्री तो छोड़िए, सरकार की तरफ से किसी का बयान भी आया हो कि नहीं, ऐसा एक महिला सांसद के साथ नहीं होना चाहिए। हैशटैग क्या दिया गया है इनको, आप सोचिए, गाली के साथ हैशटैग इनका जोड़ा गया है। तो ऐसे में आप जिस सरकार के खुद के एक सांसद निशिकांत दुबे इसकी अगुवाई कर रहे हैं, तो ऐसे में आप डेस्परेशन समझ सकते हैं कि सरकार की डेस्परेशन है कि अब जो भी आवाज़ उनके खिलाफ या उनके दोस्त के खिलाफ उठ रही है, उस आवाज़ को हर हाल में दबाया जाएगा। तो ये बात लोगों को ऐसे ही नहीं चली जाएगी, सिर के ऊपर से नहीं चली जाएगी। लोग सोचते हैं, लोग बात करते हैं कि भाई ऐसा क्या हो रहा है कि संजय सिंह को जेल में डालना पड़ रहा है, महुआ मोइत्रा के साथ ये इस तरह का व्यवहार कर रहे हैं और राहुल गांधी के साथ हर कोशिश करी कि उन्हें किसी तरह से देश की राजनीति से ही बाहर किया जाए। तो हिंदुस्तान की जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं है, वो चीज़ों को समझती है। ये सब नौटंकी जितनी मर्जी सरकार कर ले, लेकिन इसके पीछे सरकार की लाख कोशिशों के बावजूद ना महंगाई का मुद्दा दबने वाला है, ना बेरोजगारी का मुद्दा दबने वाला है। ये दो मुद्दे ऐसे हैं जो सरकार के गले में फांस बन चुके हैं और ऊपर से इन मुद्दों के चारों तरफ अब कांग्रेस ने जातिगत जनगणना का मुद्दा, या कांग्रेस ने क्या, इंडिया अलायंस ने जातिगत जनगणना के मुद्दे का जो और फंदा कस दिया है, वो और मुश्किल पैदा कर रहा है और सांस लेना दूभर कर रहा है सरकार का। इसलिए सरकार की ये जो फ्रस्ट्रेशन है आपको दिख रही है। कल के वीडियो में मैंने एक और एग्जाम्पल दिया था जहां सेना को अब इस्तेमाल कर रही है सरकार की सरकारी योजनाओं के प्रचार के लिए सेना का इस्तेमाल किया जाएगा। यहाँ तक कि सुना है जो सैनिक छुट्टी पे होंगे, जो घर पे होंगे, उन्हें भी ये जिम्मेदारी दी गई है कि जहाँ भी वो जाएंगे वहाँ सरकार की योजनाओं का प्रचार करेंगे। बताइए, सेना को भी सरकारी भोंपू बना के छोड़ दिया है, तो ये डेस्परेशन नहीं है तो क्या है? और अगर ये डेस्परेशन का ये लेवल है, उसके बावजूद भी अगर कोई ये कहता है कि 2024 में ब्रांड मोदी के सामने सब फीके पड़ेंगे, तो अपनी गलतफहमी को या तो दूर कर लीजिए, नहीं तो अपनी गलतफहमी को अपने पास ही रखिए, लोगों में फैलाने की कोशिश मत कीजिए। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया हो तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी ज़रूर किया कीजिए, इससे हमारी बहुत मदद होती है। नमस्कार।